हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में। साथ ही साथ अगर बात की जाए आयोग के बनते ही बड़े हंगामे के बारे में, क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर जब भी कोई शुभ काम होता है, खास तौर पर भर्तियों को लेकर, तो उसमें विवाद भी हो जाता है और फिर मामले कोर्ट तक चले जाते हैं। अब नया शिक्षा सेवा आयोग बन रहा है, उसमें कोई विवाद ना हो तो ये कैसे हो सकता है, है ना। ये तो एक, एक तरीके का अपशगुन हुआ ना। तो इसी तरीके से अगर बात की जाए नई शिक्षक भर्तियों को लेकर, नियमों पे कहीं ना कहीं जो विवाद है बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। बात करेंगे नई शिक्षा सेवा आयोग के बनने के लिए एक सौ कहीं ना कहीं चार साल लगे इसको नया आयोग बनाने में। अब तक हम कहते थे कि पुराने आयोग पुराना आयोग, अब बन रहा है नया आयोग, लेकिन नया आयोग भी करेगा 102 साल पुरानी जो नियम है उनसे भर्तियां। मतलब फिर क्या है नया आयोग, फिर तो बहुत पुराना हो गया ना, 19वीं सदी का। चलिए डिटेल में बात कर लेते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। आज कई जानकारी नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में दी गई है, हम एक एक करके सबको देख लेते हैं। और सबसे पहली जानकारी आप सभी के सामने यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी कि नए गठित होने वाले शिक्षा सेवा चयन आयोग में छोड़ दिए गए हैं लूप होल। अब ये लूप होल छोड़ देना कहीं ना कहीं इस बात को साबित कर देता है कि हमारे अधिकारी फिर से किसी न किसी मामले को कोर्ट में ले जाने के लिए तैयार हैं। लिखा हुआ है कि सरकारी नौकरी देने वाले आयोग में काम करेंगे ठेके के कर्मचारी। ये सुनकर आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा कि इससे क्या फ़र्क पड़ता है। अगर आपने हाल ही में यूपीटीईटी परीक्षा जो कि उत्तर प्रदेश में देखने के लिए मिली थी जनवरी 2022 के अंदर, उस समय पर समस्या ये हुई थी कि इसका जो पेपर बनाया गया था वो किसी दिल्ली की एजेंसी के माध्यम से था। जब पेपर से संबंधित कोई तीसरी एजेंसी बुला ली जाती है या कोई तीसरी कहीं ना कहीं जो पर्सन है उसको इन्वॉल्व कर लिया जाता है जो कि सरकार के अंडर में नहीं होता, तो वो इसमें कहीं ना कहीं लूप होल छोड़ देते हैं और पेपरों को थोड़े पैसों के लिए इधर से उधर वायरल कर देते हैं। और ऐसा ही कुछ यूपीटीईटी में हुआ था, जिसके बाद में जो पीएनपी सचिव संजय थे उनको जेल भेजा गया था। इसके अलावा एजेंसी जिस, जिसके माध्यम से पेपर बनाया प्रिंट किया गया था, सिर्फ प्रिंटिंग मशीन की बात की जा रही है, तो उनको भी जेल भेज दिया गया था। और ऐसे में अब लिखा हुआ है कि बेसिक से लेकर उच्च शिक्षा तक के शिक्षण संस्थानों में शिक्षक भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली की अधिसूचना तेरह दिसंबर को जारी कर दी गई है। प्रदेश में सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा सदस्यों वाला आयोग होगा।
जल्द ही अध्यक्ष और सदस्यों का चयन आयोग होगा, कहीं ना कहीं उसके लिए उसके बाद अन्य पदों पर अधिकारी व कर्मचारियों की तैनाती होनी है, भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएंगी। लेकिन इस आयोग में एक लूप होल छोड़ दिया गया है। इसमें कंप्यूटर एवं आईटी कोऑर्डिनेटर आउटसोर्सिंग यानी कि ठेके का होगा। इसके जरिए भर्ती में सेंधमारी हो सकती है। भर्ती में आउटसोर्सिंग से विवादित रही है। इस व्यवस्था को प्रतियोगी छात्रों ने विरोध शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा कि शिकायत राज्यपाल और कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री तक पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है। नए आयोग का गठन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरह करने की योजना थी। नियमावली में सचिव, परीक्षा नियंत्रक, वित्त नियंत्रक, विधि अधिकारी, वित्त लेखा लेखा अधिकारी, उप सचिव, इसके अलावा तमाम की जो व्यवस्था है वो की गई, जैसे कि यूपीपीएससी में होती है। लेकिन कंप्यूटर सेक्शन जो आउटसोर्सिंग से कर दिया गया है, यूपीपीएससी में कंप्यूटर सेक्शन खुद का होता है, इसलिए कहीं ना कहीं जो भर्तियों में निष्पक्षता देखने के लिए मिलती है। और ऐसा न होने पर एक बार फिर से तैयार हो जाइए पेपर आउट या पेपर लीक जैसी खबरें सुनने के लिए। तो पहला लूप होल आप सभी के सामने निकल कर आ चुका है कि भाई जो कंप्यूटर आईटी सेक्टर होगा वो कहीं ना कहीं आउटसोर्सिंग आउटसोर्सिंग से होगा। आपने देखा होगा हमारे प्रदेश के अंदर जब भी कोई भर्तियों को लेकर कोई आदेश जारी होता है तो वो व्हाट्सएप पे पहले वायरल हो जाता है, आधिकारिक वेबसाइट पे बाद में आता है। और इसका मतलब क्या होता है कि जो कंप्यूटर और जो आईटी सेक्शन है वो आउटसोर्सिंग से है और वो इधर उधर थोड़े पैसों के लिए पहले से ही न्यूज़ को ऑफिशियल वेबसाइट में न देकर व्हाट्सएप के माध्यम से मिल जाती है। और ऐसा आपने कई बार देखा होगा उत्तर प्रदेश की भर्तियों के अंदर। चलिए दूसरा अगर बात की जाए लूप होल के बारे में तो वो आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा कि पिछली भर्तियों में हो चुका है विवाद। बेरोजगारों ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय में याचिकाएं भी दाखिल की हैं। लिखा हुआ है कि नए आयोग की अगर बात की जाए तो 102 साल पुराने नियम से भर्ती देखने के लिए मिलेगी। और मज़े की बात यह है कि इसके बारे में जब आप सुनेंगे तो आप हंस देंगे। चलिए थोड़ा सा हंसाई देते हैं। पाँच साल की कवायद के बाद में उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग अधिनियम 2023 की नियमावली तो जारी कर दी गई, लेकिन टीचर्स की भर्ती विवादित नियम में संशोधन नहीं हो सका। ऐसे में नए आयोग की ओर से भविष्य में होने वाली भर्तियों में विवाद की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता। बुधवार को जारी नियमावली में अगर बात की जाए सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में टीजीटी पीजीटी के लिए जो भर्ती देखने के लिए मिलेगी वो कहीं ना कहीं 1921 के कहीं ना कहीं जो नियम है उसी से माना जाएगा। 1980-21 एक्ट की आहता को तमाम विसंगतियों में इनमें संशोधन के लिए पाँच साल पहले यूपी बोर्ड की ओर से शासन को प्रस्ताव भेजा गया था और इसे आज तक मंजूरी नहीं दी गई है। मुद्दा यह है कि जो 1921 का एक्ट है उसमें टीजीटी कला विषय के लिए भर्ती जो होती है वो लाहौर के मेयो स्कूल ऑफ आर्ट्स की टीचिंग और सीनियर सर्टिफिकेट परीक्षा मान्य थी।
जो अब तक नियमावली चली आ रही है। अब आप जानते हैं कि लाहौर तो हमारे देश के अंदर रहा ही नहीं है, है ना, क्योंकि 1921 में तो था, लेकिन 1947 के अंदर जो हुआ वो किसी से छुपा नहीं है। अब लाहौर हमारे देश के अंदर मान्य नहीं है तो उसकी डिग्री क्या ही मान्य होंगी, और पाकिस्तानियों को तो नौकरी आप देने से रहे, क्योंकि भर्तियों में लिखा होता है कि भारत का नागरिक होना चाहिए, यानी कि दोनों तरीके से वो अभ्यर्थी तो आवेदन करने से रहे। अब नीचे लिखा हुआ है कि अब तक नियमावली चली आ रही है, इस भर्ती के लिए बी एफ है ना, ये अगर बात की जाए बी एफ ए की बात की जा रही है और एम एफ ए की बात की जा रही है, जिसको बैचलर ऑफ फाइन आर्ट की अगर बात करें और इसी तरीके से एम एफ ए की बात की जा रही है। ऐसे में उच्च शिक्षा ग्रहण करने वाले अभ्यर्थियों को बाहर रखा गया है। इसे लेकर पिछली भर्तियों में भी काफ़ी विवाद हुआ था और बेरोजगारों ने हाई कोर्ट में दर्जनों याचिकाएं दाखिल की थी, लेकिन नियमावली में संशोधन नहीं किया गया था। जबकि बी एफ ए और एम एफ ए जो है वो इस वाली डिग्री से ज़्यादा उच्च है और अपने देश के अंदर पूरे तरीके से वैलिड है, लेकिन उसको नियमावली में शामिल अभी तक नहीं किया गया है। अगर बात की जाए अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति को लेकर, तो जल्द इसका जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाएगा, जिसके संबंध में जानकारी लिखी हुई है। चलिए बात कर लेते हैं कुछ और अपडेट को लेकर कोर्ट के माध्यम से दिए गए आदेश के बारे में। असल में कर्नाटका हाई कोर्ट के माध्यम से एक आदेश यहाँ पर दिया जाता है, जिसमें उन्होंने कुछ सवाल खड़े किए हैं जो कि आपको जानने की बेहद आवश्यकता है। असल में कर्नाटक में एक मामला देखने के लिए मिला था, जहाँ पे किसी एक महिला को निर्वस्त्र घुमाने का मामला सामने आया और इसको लेकर कहीं ना कहीं यहाँ पर बताया गया कि ये एक आम घटना है, यानी कि अगर बात की जाए असाधारण मामला बता दिया गया। इसी को लेकर कोर्ट के माध्यम से तल्ख टिप्पणी करते हुए कहा गया कि क्या हम सत्रहवीं शताब्दी में लौट रहे हैं, जिसको आज भी इस मामले को हमें ये कहना पड़ रहा है कि एक असाधारण घट असाधारण घटना है, जो कि निश्चित तौर पे एक निंदनीय और शर्मनाक घटना है, जिसके बावजूद भी इस तरीके की कहीं ना कहीं बातों को प्रेजेंट करना कोर्ट के अंदर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हमारे जो अधिकारी होते हैं, जो कहीं ना कहीं सरकारें होती हैं, वो बिल्कुल पूरे तरीके से आंखों पे पट्टी बांध के बैठे होते हैं। अगर बात कर ली जाए उत्तर प्रदेश के पीएसी के अंदर दस हज़ार पाँच सौ चौरासी पदों पर होंगी नई भर्तियां, जिसके संबंध में जल्द ही जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाएगा। फिलहाल ये थी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट। वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए BPSC TRE को लेकर, तो BPSC TRE में अभ्यर्थी पाँच ओएमआर लेकर भाग गए। सवाल ये है कि इन पाँच ओएमआर का करोगे क्या? खुद से पे, पेपर तो सॉल्व कर लोगे, लेकिन उसका मूल्यांकन कौन करेगा, रिजल्ट कौन जारी करेगा, नौकरी कौन जारी करेगा, या फिर इनकी कोई अंदर सेटिंग हो तो पता नहीं। Thank you for watching this video.